अब खबरें विस्तार से। रविवार से बीते महीने भर से सुबह मंदिरों में होने वाली काकड़ आरती और उसके पश्चात निकलने वाली प्रभात फेरियों को विराम लगा। उसके पश्चात शाम को त्रिपुरारी पूर्णिमा को मंदिरों में टीपुर जलाया गया। इसके पश्चात काकड़ आरतियों का समापन हो गया। कोजागिरी पूर्णिमा के दिन से ही काकड़ आरतियां और प्रभात फेरी दांडिया प्रारंभ हुई थी, जो कार्तिक पूर्णिमा के दिन इसका टिपुर जलाकर समापन किया गया। सोलापुर जिला में स्थित श्री क्षेत्र पंढरपुर यहाँ भगवान विट्ठल युगों से विराजमान है। उनकी आस्था के प्रति वारकरी भक्त काकड़ आरती और प्रभात फेरी कोजागिरी पूर्णिमा से प्रारंभ कर कार्तिक पूर्णिमा तक लगभग एक महीने निरंतर सुबह पाँच बजे से करते हैं। हिंदू धर्म में कार्तिक पूर्णिमा का विशेष महत्व है। पुराणों के अनुसार इस दिन जो मनुष्य विधि विधान से पूजा करने के बाद दान पुण्य करता है, उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन गंगा स्नान, दीपदान, यज्ञ और भगवान की पूजा की जाती है। मान्यताओं के अनुसार इस पावन दिन पर भगवान शिव ने त्रिपुरासुर राक्षस का अंत किया था, इसलिए कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरी पूर्णिमा भी कहा जाता है। कार्तिक माह के समापन पर सोमवार को कई जगहों पर विभिन्न कार्यक्रम हुए। वारकरी संप्रदाय के भक्तों ने एक माह से निकाली जा रही दिंडी का समापन किया। आज सुबह छह बजे से ही दिंडियां निकाली गई। इसमें भगवान पांडुरंग के सैकड़ों भक्त शामिल हुए। रास्ते भर भजन गूंजे। श्रद्धालु ढोलक और वीणा की सुरताल पर जमकर झूमे। महिलाओं ने रंगोली सजाई और दीपक जलाकर दिंडी का स्वागत किया। लोगों ने दिंडी यात्रा में शामिल श्रद्धालुओं के चरण धोकर छुए। कार्तिक पूर्णिमा की शुरुआत 29 नवंबर को दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट से हो गई, जो अगले दिन यानी 30 नवंबर को दोपहर दो बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी। इस पूर्णिमा से जुड़ी कई धार्मिक मान्यताएं हैं। इस दिन दीपदान करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। साथ ही साथ तिल के तेल से स्नान करने से शनि दोष मिटता है। INBCN के लिए अरुण महाजन की रिपोर्ट।